नमस्कार, स्वागत है आपका बात बेबाक में। आपके साथ मैं हूं अभिषेक कात्यायन। आज 5 सितंबर की तारीख है और 5 सितंबर यानी शिक्षक दिवस। आज हम गुरुओं का सम्मान करते हैं और बताते हैं कि शिक्षक दिवस हम मनाते हैं इसलिए क्योंकि आज का दिन ये माना जाता है कि शिक्षकों के प्रति समर्पित है, क्योंकि सर्वपल्ली राधाकृष्णन, डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन की आज जयंती है, जो कि एक महान शिक्षाविद थे, देश के दूसरे राष्ट्रपति थे और पहले उपराष्ट्रपति थे आजाद भारत के। तो उनके सम्मान में उनकी जयंती के दिन ही हम शिक्षक दिवस मनाते हैं। अब अलग-अलग जगह से, अलग-अलग स्कूलों के हिसाब से या अलग-अलग संस्कृति सभ्यता के हिसाब से हम गुरु को, किसी को गुरु जी कहते हैं, कोई शिक्षक जी कहते हैं, कोई टीचर कहते हैं, कोई मास्टर साहब कहते हैं। अलग-अलग तरीके से हम अपने शिक्षक को, अपने गुरु को बुलाते हैं। बड़ी बात यह है कि जब यह शिक्षक दिवस का खास दिन था तो पटना में, राजधानी में मुख्यमंत्री ने 20 गुरुओं को सम्मानित किया। उत्कृष्ट सेवा के लिए, उत्कृष्ट शिक्षा प्रदान करने के लिए उन्हें सम्मानित किया गया राजकीय पुरस्कार से। लेकिन ठीक एक तरफ जब एसके मेमोरियल हॉल में यह सम्मान समारोह चल रहा था, उसी वक्त पटना में नियोजित शिक्षकों का प्रदर्शन चल रहा था। वो आंदोलनरत हैं। उनकी मांग है कि समान काम के बदले समान वेतन उन्हें मिले। लेकिन ये मांग उनकी जो है वो सरकार से अब इस उम्मीद पर है कि कोर्ट से, उच्चतम न्यायालय से भी उनकी मांग ठुकराए जाने के बाद, खारिज किए जाने के बाद अब वो सरकार से सहानुभूति की उम्मीद कर रहे हैं कि सरकार कुछ करे। इस दौरान मुख्यमंत्री ने शिक्षकों को नसीहत भी दी। उन्होंने कहा कि ये जो आप आज कुछ, कुछ लोगों के बहकावे में आकर या कुछ लोगों के भड़काने की वजह से आज आप आंदोलन पर आ गए हैं, ये वही लोग हैं जो कभी आपको अयोग्य बताते थे, ये वही लोग हैं जो कभी आपकी योग्यता पर और आपकी नियुक्ति पर सवाल उठाते थे। लेकिन ये हमारी एनडीए की सरकार है जिसने आपको 2004 में आप कहां थे और 2005 के बाद हमारी सरकार बनी और तब आप कहां तक पहुंचे हैं, ये याद कीजिए। हमारी ही सरकार है जिसने यहां तक आपको पहुंचाया है और हमारी ही सरकार आपके लिए आगे कुछ बेहतर कर सकती है, ये मुख्यमंत्री ने कहा है। अब गुरुओं को याद दिलाया उन्होंने, शिक्षकों को, उन पर कितना असर पड़ेगा ये बात की बात है। लेकिन आज जो कुछ हुआ, मुख्यमंत्री ने जो कहा उनके सम्मान समारोह के दौरान, वो भी जरा सुनिए और जो शिक्षक हैं उनकी नाराजगी क्या है वो भी सुनिए।
आप चाहे नारा मेरे खिलाफ जितना लगाइए, मुझको कोई एतराज नहीं। हम तो लोकतंत्र में विश्वास करते हैं, जो इच्छा करे वो कीजिए, हमको कोई एतराज नहीं है। अब करेंगे कुछ हम ही, ये भी जान लीजिए, अब करेंगे समय पर। 2016-17 में तो ये भी कर दिया कि भाई जो सातवां आयोग का जो रिकमेंडेशन है उसकी भी सब सुविधाएं उनको मिले, इन सब के बारे में किया। हम लोगों ने एक कमेटी बना दी कि इनके क्या होने चाहिए टर्म्स, इनकी सेवाओं के बारे में सब कुछ किया। लेकिन ये भूलना नहीं चाहिए कहाँ थे और कहाँ से धीरे धीरे कहाँ पहुंचाया। इनको एक शिक्षक के रूप में नियोजित कर दिए थे, तो जो लोग उनके पक्ष में हैं वो क्या स्टेटमेंट दिए थे। तीन वर्षों में प्राथमिक शिक्षण संस्थाओं में अयोग्य शिक्षकों का नियोजन कर शिक्षा व्यवस्था को नष्ट कर दिया गया। अब जान लीजिए, आंदोलन करते हैं, स्टेटमेंट देते हैं और आपके समर्थन में वक्तव्य देते हैं, वो आपको क्या आपकी उपाधि दिए थे? अयोग्य शिक्षक।
क्या कर रही है वहां की सरकार? आज पांच सितंबर है, शिक्षक दिवस है। सर्वपल्ली राधाकृष्णन क्या सोच रहे होंगे? जो राज्य जहां की व्यवस्था अपने शिक्षकों की भलाई के लिए ना सोच सके, उनको मौलिक चीजें ना प्रदान कर सके ना, वो राज्य किसी काम का नहीं, वो राज्य किसी नाम का नहीं।
मैं खुद एक शिक्षक पुत्र हूँ और मेरी धर्मपत्नी शिक्षिका हैं, इसलिए शिक्षक के दर्द को मैं समझ सकता हूँ और मैं उम्मीद करता हूँ कि उनकी सारी समस्याएँ दूर होंगी। आंदोलन का रास्ता सही रास्ता नहीं है।
हमारे माननीय मुख्यमंत्री जी नीतीश कुमार जी समय समय पर शिक्षकों को अपमानित करने का काम करते रहते हैं। सो कोई कहने से नहीं करेंगे तो अपने मन से ही कर दें, पूरा का पूरा जस ले लें, इसमें क्या आपत्ति है।
तो ये कब तक दमनकारी नीति चलती रहेगी? जब एक छत के नीचे हम भी पढ़ा रहे हैं, आपके नियमित शिक्षक भी पढ़ा रहे हैं, और रूल है कि समान काम समान वेतन, तो क्यों नहीं लागू किया जा रहा है?
और हम लोग को किसी तरह के सुविधा ना देकर सिर्फ अपना तानाशाह तानाशाही रवैया को दिखला रहे हैं।
जी तो कब करेंगे? अब हम लोग हम लोग तेरह साल से सेवक सेवा काल में हैं, आज तक कुछ नहीं किए।
तो मुख्यमंत्री ने एक बयान जो दिया वो जाहिर तौर पर विपक्ष के लिए बैकफुट पर लाने वाला बयान था, क्योंकि उन्होंने ये कह दिया कि लोगों को याद रखना चाहिए, खासतौर पर ये नियोजित शिक्षक जो हैं वो याद करें कि आपको अयोग्य कहकर कभी विपक्ष ने ठुकराने की बात की थी और कहा था कि गलत शिक्षकों की नियुक्ति की जा रही है जो योग्य नहीं है पढ़ाने के, लेकिन हमने आपको कहां से कहां तक पहुंचा दिया है। अब जाहिर तौर पर ये जो बातें हैं ये विपक्ष कहता रहा है और पहले भी कहा और अब भी कहता है। ऐसे में अब विपक्ष कितना शिक्षकों के साथ स्टैंड ले पाएगा ये अब देखने वाली बात है, क्योंकि हमारे साथ जो मेहमान जुड़े हैं वो अपनी अपनी बात रखेंगे और उसमें विपक्ष के लोग भी हैं जो अपना पक्ष रखेंगे। यहां पर हमारे साथ बीजेपी की तरफ से पार्टी के प्रवक्ता प्रेमरंजन पटेल साहब जुड़े हैं जो अपनी पार्टी का एनडीए की तरफ से पक्ष रखेंगे। इसके अलावा जेडीयू की तरफ से पार्टी की प्रवक्ता अंजुम आरा जी हैं, वो भी एनडीए की तरफ से सरकार की तरफ से पक्ष रखेंगी। विजय यादव जी हिंदुस्तानी अवाम मोर्चा के प्रवक्ता हैं विपक्ष की तरफ से, वो हमारे साथ जुड़े हैं। और सीपीआई नेता रविंद्रनाथ राय जी हैं, वो भी विपक्ष की तरफ से अपनी बात रखेंगे। आप सभी मेहमानों का स्वागत है। पटेल साहब, चूंकि मुख्यमंत्री ने आज जो बयान दिया है ये जाहिर तौर पर, हालांकि एक प्रदेश के लिए चिंता की बात है कि शिक्षक दिवस पर सरकार के मना करने के बावजूद शिक्षकों ने आंदोलन किया, नियोजित शिक्षकों ने, इसका मतलब साफ है कि सरकार के समझाने से उन्हें फर्क नहीं पड़ रहा। लेकिन ऐसे में मुख्यमंत्री क्या ये अगर आश्वस्त कर रहे हैं कि हमारी ही सरकार कुछ करेगी आपके लिए समय आने पर, क्या इतने भर से शिक्षक मान जाएंगे, ऐसा लग रहा है?
नहीं, देखिए अभिषेक जी, जितना मुख्यमंत्री ने सारी बातों को रखा है, आपने अपने चैनल पे सुनाया भी, और यही सरकार, ठीक उन्होंने कहा है कि यही सरकार है जो शिक्षकों को इतना सम्मान देने का काम किया है, सब कुछ दे रही है।
हम्म हम्म जी, हम्म हम्म
2005 से पहले की स्थिति देखिए, शिक्षकों की बहाली नहीं होती थी, बहाली के नाम पर, शिक्षा मित्र के नाम पर डेढ़ हजार रुपये में बहाली किया जाता था, उसमें भी लोग बहाल होते थे।
हम्म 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 हम्म
लेकिन नियोजित शिक्षक की बहाली 2005 के बाद हुई।
हम्म
सर्व शिक्षा अभियान का राशि आता था, पहले 80-20 था, 80% केंद्र देती थी, 20% राज्य का हिस्सा लगता था।
हम्म हाँ।
जो पूर्ववर्ती सरकार थी उसके पास राज्यांश का हिस्सा लगाने के लिए पैसा नहीं था, जिसके कारण तीन वर्षों तक सर्व शिक्षा अभियान का पैसा नहीं आता।
हम्म
डेढ़ हजार रुपये पर खटने वाले शिक्षा मित्रों को भी कई वर्षों वर्षों से वो वेतन नहीं भुगतान होता था।
हम्म
और ये सरकार आने के बाद हम बैकलॉग को ठीक किए और अलग से राशि का इंतजाम कर करके हमने सर्व शिक्षा अभियान के राशि को लेने का काम किया और उससे नियोजित शिक्षकों की बहाली किया, साढ़े तीन लाख शिक्षकों को बहाली किया।
हम्म हम्म हम्म
और जिस समय बहाली हुई थी तीन हजार, चार हजार, पांच हजार पर बहाली हुआ था, आज बढ़ करके वो पच्चीस से तीस हजार रुपये वेतन पा रहे हैं।
जी। हम्म
और सातवें वेतन आयोग की सभी सुविधाओं को सरकार ने लागू कर दिया है।
हम्म हम्म हम्म
केवल वेतनमान समान नहीं है, वेतनमान के अलावा जो सुविधाएं हैं वो सब शिक्षकों को मिलता है।
हम्म हम्म
शिक्षकों को आंदोलन नहीं करना चाहिए, सरकार खुद ध्यान रखती है।
हम्म लेकिन लेकिन आप ये जो बातें बता रहे हैं इस पर इस पर
ये सरकार संवेदनशील सरकार है, सरकार जब जैसी जब आवश्यकता पड़ती है उस अनुरूप काम करती है।
देखिए दो बयान आए हैं, सुनिए पटेल साहब, पटेल साहब दो बयान आए, एक तो एक तो मुख्यमंत्री ने आश्वस्त किया, दूसरी तरफ शिक्षा मंत्री कृष्णनंदन वर्मा ने भी कहा है, इस पर हम अंजुम जी से टिप्पणी लेते हैं।
पैसे का अगर सरकार के पास हाँ रिसोर्सेज होंगे।
अंजुम जी, शिक्षा मंत्री ने भी कहा कि अभी हम शिक्षकों के लिए कुछ नहीं कर सकते हैं क्योंकि कोर्ट का हाल फिलहाल में फैसला आया है और वो कोर्ट के फैसले की अवमानना हो जाएगा, इसलिए वक्त का इंतजार करिए। मुख्यमंत्री ने भी कहा वक्त का इंतजार करिए। देखिए इसमें कोई दो राय नहीं है कि जो शिक्षकों की नियुक्ति हुई है बड़ी संख्या है जो 2005 के बाद से बिहार में नियुक्ति हुई है। तनख्वाह की बात करें तो कभी 5000 जाहिर तौर पे हुआ करती थी, आज 25-30 हजार है, यानी 5-6 गुना वृद्धि हुई है सैलरी में। फिर भी उनकी अभी डिमांड बाकी है और वो आंदोलनरत हैं। क्या शिक्षा मंत्री का यह कहना इशारा है कि वाकई कुछ महीने बाद या कहें कि चुनाव के समय सरकार कुछ करेगी, बड़ा करेगी?
देखिए कात्यायन जी,
हम्म।
हमारे माननीय शिक्षा मंत्री जिन्होंने जो कहा वो बिल्कुल सही कहा। हमारी सरकार संवेदनशील सरकार है। 2005 में आपने देखा कि 2003 में जब शिक्षा मित्र का नियोजन हुआ था तो मात्र पंद्रह सौ रुपया उनकी सैलरी थी और हमारी सरकार जब आई तो ट्रेंड और अनट्रेंड करके दो भागों में विभक्त कर विभक्त किया गया था और हमने निश्चित वेतन से शुरू किया था उनकी सैलरी को ट्रेंड और अनट्रेंड के रूप में।
हम्म। हम्म हम्म
फिर हमने नियत वेतनमान लगाया। फिर 2015 में हमारी सरकार ने वेतनमान दिया और फिर दो सोलह सत्रह में उनको सा, जो सातवां आयोग है उसका जो लाभ होता है उसको मिला।
ठीक है। हम्म।
तो इससे स्पष्ट है कि हमारी सरकार शिक्षकों को लेकर के और शिक्षा को लेकर के बहुत ही संवेदनशील है।
हम्म
और ये शिक्षा मंत्री हमारे जो बोले हैं और हमारे माननीय मुख्यमंत्री जी ने जो कहा वो बिल्कुल उनकी सेंसिटिविटी को दर्शाता है कि आने वाले दिनों में ये समस्या जो है उस समस्या का समाधान कर लिया जाएगा। और उन्होंने कहा कि हम ही करेंगे, निश्चित रूप से हम ही करेंगे।
लेकिन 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 अंजुम जी, हमारे टेलीविजन स्क्रीन पर जो चल रहा है, जो तस्वीरें चल रही हैं, उसमें हाथ में तख्ती लिए हुए शिक्षक कह रहे हैं कि हमारा दुर्भाग्य है कि मैं बिहार का नियोजित शिक्षक हूं।
अभिषेक जी, मैं मैं सभी गुरुजनों से मैं ये ये कहना चाहूंगी कि देखिए ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट का जो वर्डिक्ट है ये हम सब जानते हैं, फिर भी इररिस्पेक्टिव ऑल these things, सभी चीजों के बावजूद आज माननीय मुख्यमंत्री जी ने जिस तरह से कहा है क्रिस मेमोरियल हॉल से, हमारे माननीय शिक्षा मंत्री ने जिस तरह से कहा है कि आपकी समस्या का समाधान होगा और हम ही देखेंगे, तो ये उनकी संवेदनशीलता और इनकी समस्या के प्रति के प्रति जो कमिटमेंट है वो शो करता है स्पष्ट शब्दों में।
हम्म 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 हम्म
तो बिल्कुल ये मैं गुरुजन
क्योंकि ये चुनौती बहुत बड़ी है। अगर साढ़े अगर आप साढ़े तीन लाख कह रहे हैं तो उसको सिर्फ साढ़े तीन लाख मत समझिए, ये तो प्रदेश मतलब वर्तमान सरकार ने जो नियुक्ति की है उसकी बात है, इससे भी ज्यादा तादाद होगी और वो फैमिली है, यानी आप एक मत जोड़िए, साढ़े तीन लाख शिक्षक यानी साढ़े तीन लाख परिवार की नाराजगी का सवाल यह उठ जाता है। खैर रविंद्र जी इस पर टिप्पणी।
बिल्कुल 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 अभिषेक जी, बिल्कुल बिल्कुल सही कहा आपने अभिषेक जी।
जी जी हम्म
इसीलिए तो मैं कह रही हूँ कि हमारी सरकार संवेदनशील सरकार है और इन सारी चीजों को गंभीरता को समझती है। तभी आज माननीय शिक्षा मंत्री जी ने ये अपना वर्डिक्ट दिया कि इस चीज को हम लोग इसका समाधान कर लेंगे, क्योंकि इसकी इसकी जो गंभीरता है, जिस गंभीरता की तरफ आप इंडिकेट कर रहे हैं, आप चिन्हित कर रहे हैं, इस गंभीरता को हमारी सरकार बखूबी समझ रही, संवेदनशीलता को समझ रही है।
हम्म हम्म जी ठीक है। रविंद्र राय जी जरा एक बात बताइएगा, जाहिर तौर पर ये जो तस्वीरें आज दिखी बिहार में वो उम्मीद नहीं थी किसी को और ये दिखनी भी नहीं चाहिए, क्योंकि शिक्षक दिवस के दिन जब हम शिक्षकों के प्रति अपना सम्मान जताते हैं उस दिन सड़कों पर अगर शिक्षक को उतरना पड़ा तो ये अफसोसजनक तो है। लेकिन मुख्यमंत्री ने जो कहा, उन्होंने कहा कि ये वो विपक्ष है जो आज शिक्षकों के साथ अपने आप को खड़ा दिखाकर उन्हें बहकाने की कोशिश कर रहा है, जबकि यही विपक्ष हमारी नियुक्ति पर सवाल उठा रहा था। वो कह रहा था कि अयोग्य लोगों की भर्ती हो रही है, आज वो वेतनमान की मांग कर रहे हैं, कह रहे हैं कि नहीं उनको समान काम समान वेतन मिलना चाहिए।
देखिए, पता नहीं वो किस विपक्ष की बात कर रहे हैं।
हम्म
जहाँ तक मुझे याद है और जो एजुकेशन का मुद्दा है, मैं लगातार इसे फॉलो करता हूँ और स्टूडेंट डेज से देख रहा हूँ, जब मैं स्टूडेंट फेडरेशन का लीडर हुआ करता है।
जी। हम्म
विपक्ष ने यह कहा था, जहाँ तक मुझे याद है, मैं खुद भी ये कहा था कि जब शिक्षकों की 2006 में बहाली हो रही थी तो आप बहाली कीजिए, बड़े पैमाने पर बहाली कीजिए, लेकिन जो शिक्षक ट्रेंड नहीं है उन्हें ट्रेंड कीजिए।
हम्म हम्म हम्म
ट्रेंड करने में तो कोई गलत विपक्ष नहीं कहा था, और ट्रेंड बिना अनट्रेंड शिक्षक बहाल हुए थे, उन बहाली का किसी ने विरोध नहीं किया था।
हम्म हम्म हम्म
इतना ही कहा था कि उनको ट्रेंड कीजिए।
हम्म।
बिहार के अंदर में आपने उस ट्रेनिंग के नाम पर आप देखिए 400 से ज्यादा बीएड और ये तमाम शिक्षकों के प्रशिक्षण के कॉलेज स्कूल के।
नहीं, मुझे लगता है, मुझे लगता है रविंद्र जी, रविंद्र जी, रविंद्र जी, मुझे लगता है देखिए आपके ये शब्द हो सकते हैं, लेकिन ये सच है, चाहे वो
नहीं, अभिषेक जी, अभी
हाँ
पत्रकारिता करने वाले सारे लोग हों या सियासत करने वाले सारे लोग हों,
हाँ
अभिषेक जी
जानते हैं कि विपक्ष ने
नहीं, मैं एक और
अभिषेक
खुलकर
नहीं नहीं एक
जी
विरोध किया था नियुक्ति का और यह कहा था कि अयोग्य शिक्षकों की
दूसरी नहीं
अभिषेक जी,
भर्ती हो रही है इस
ये
अभि
सरकार में।
और शिक्षा व्यवस्था को
ये सुन लीजिए, मैं
अभिषेक जी,
चौपट कर दिया गया है।
अयोग्य शिक्षकों की बात नहीं, मैं एक और भी बता रहा हूं किन शिक्षकों की बात हो रही थी।
हम्म
अयोग्य की बात तो आप हटा दीजिए, वो आज भी अभी हाई कोर्ट में, हाई कोर्ट ने इनको कहा है, उन शिक्षकों की भी बहाली यहाँ पर की गई जिनके सर्टिफिकेट गलत थे।
हम्म हम्म
हाई कोर्ट ने जब इन्हें हड़काया और कहा कि इसकी जांच आप अपनी कराइए विजिलेंस से, ये कब की ये बात है, ये पंद्रह दिनों के अंदर में उसने कहा था, टाइम भी दिया था कि जो गलत सर्टिफिकेट लेकर के शिक्षक बहाल हुए हैं वो अपने आप अपने आप को बताएं, उनके ऊपर कोई कार्रवाई नहीं होगी।
हम्म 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 ठीक है।
ये मामला कई वर्ष इसके गुजर गए, आज तक सरकार अभी आरटीआई हाल के दिनों के अंदर में हम लोगों ने फाइल किया, आरटीआई में भी सरकार यह नहीं बता सकी कि कितने गलत सर्टिफिकेट वाले शिक्षकों को निकाला गया और कितने गलत सर्टिफिकेट वाले आज भी शिक्षक मौजूद हैं।
हम्म हम्म यानी आप मानते हैं ना कि कुछ गलत सर्टिफिकेट वाले टीचर भी हैं इसमें?
इसके बारे में हम लोगों ने जरूर कहा था। अब हाँ, कुछ गलत एक, एकदम, और हमने कहा था कि गलत सर्टिफिकेट वालों को निकालिए। अब भी हाई कोर्ट ये 26 तारीख को कोर्ट ने फिर इनको कहा, इस 26 तारीख को कोर्ट ने इनको कहा कि क्या हुआ उसका, ये बता रहे हैं कि लाखों शिक्षकों का मामला आज तक हमारी केसें उनकी पूरी नहीं हुई, तो वो एक मुद्दा अलग है।
हम्म हम्म तो आप इसके लिए नहीं नहीं तो लेकिन एक बात बताइए रविंद्र जी, तब तो प्रेशर इस पे बनाना था ना सरकार पे कि आप ये करिए, लेकिन आप अगर शिक्षकों के वेतन को लेकर उनके साथ खड़े हैं तो आप ये भी मान रहे हैं कि कुछ फर्जी भी हैं, आप जैसा कह रहे हैं।
लेकिन लेकिन ये ये कुछ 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 जो फर्जी हैं उनके बारे में, लेकिन आमतौर पर जितने शिक्षकों की बहाली हुई है, जिनकी बहाली आपने कर ली, जो पढ़ाना शुरू कर दिया, उनको ट्रेंड कीजिए अगर ट्रेनिंग नहीं है तो, और उनको समान वेतन तो आपको
हम्म हम्म ठीक है, पटेल साहब शायद कुछ कह रहे थे तो उनका सवाल एक बार ले लेते हैं, वो कुछ
अभिषेक जी
देना ही
कह रहे थे।
अभिषेक जी अभिषेक
जी जी
चाहिए अगर शिक्षा की जगत को ठीक से
जी अभिषेक जी,
हाँ
करना चाहते हैं तो।
रविंद्र जी एक बात जो बोल रहे हैं, ये पूरी तरह से इनका जो है से अपना बात है।
जी। हम्म
विपक्ष के लोगों को मैंने देखा है और विपक्ष के लोगों ने जिस प्रकार का आरोप लगाया था इन शिक्षकों के ऊपर कि ये अयोग्य है, पढ़ाने लायक नहीं है, इन लोगों को कुछ नहीं जानते हैं, अपना सिग्नेचर करना नहीं जानते हैं, वैसे अयोग्य शिक्षकों की बहाली इस सरकार ने किया है,
हम्म हम्म हम्म
तो वैसे अयोग्य शिक्षकों के बारे में, वैसे अयोग्य शिक्षकों के बारे में तो अभी कह रहे हैं हम, लेकिन सबके सब तो अयोग्य नहीं है।
पूरे राज्य का शिक्षा चौपट को समाप्त कर दिया है। जबकि उस समय जो बहाली हुई थी उसके सर्टिफिकेट का भी जांच किया गया।
हम्म हम्म।
जो लोग ऐसे कुछ संख्या में हो सकते हैं, मैं मानता हूं कि जो नकली सर्टिफिकेट ला करके दिए और उसके बाद उनका सर्टिफिकेट का जांच किया गया, उनको बाहर किया गया, उसके बाद एलिजिबिलिटी टेस्ट कराया गया
बिल्कुल, कुछ लोगों पर कार्रवाई हुई थी, ये भी ये भी खबरों में थी।
मैं ये बता रहा हूं, एलिजिबल आप अगर ये पूरा हो गया रहा तो सब
और कहा गया कि एक नहीं तीन तीन एलिजिबिलिटी टेस्ट होगा और उसमें किसी न किसी में आप उसमें आप दक्षता को जो है से आप साबित कीजिए और आप रहिए।
पटेल
हाँ
जो भी
साहब इसी
ठीक है, अब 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 जरा अब
है शिक्षक
26 तारीख को हाई कोर्ट
जरा, अब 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 जवाब ले
शिक्षक
हाई कोर्ट ने फिर आपको
लीजिए पटेल साहब पटेल
एलिजिबिलिटी
चेतावनी दी।
साहब, ठीक है, पटेल साहब अब जवाब ले लीजिए, पटेल साहब अब जवाब ले लीजिए जरा, ठीक है, जवाब ले लीजिए,
टेस्ट पास कर करके वो बने हुए हैं और इसके बाद फिर शिक्षकों की बहाली हो रही है, एक, एक लाख अड़तीस हजार शिक्षकों की फिर बहाली होने जा रही है।
जवाब ले लीजिए। जी रविंद्र जी कुछ कह रहे थे जी।
आप जो कह रहे हैं, आप जो कह रहे हैं कि जो वैसे शिक्षक जो गलत सर्टिफिकेट की बहाली पर आ गए थे उनको पूरा कर दिया, आपने नहीं पूरा किया है अभी तक। ये 26 तारीख को, इस 26 आठ को कोर्ट 26 आठ को कहा गया, लेकिन वो वो मुद्दा नहीं है।
दक्षता मैं तो कह रहा हूं कि उनकी दक्षता परीक्षा लिया गया और उसमें पास किए, उसके बाद वो रहे हैं।
मुद्दा यहां पर वो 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 मुद्दा
अब उस पर आरोप लगाना कहीं से गलत नहीं है, वो गलत बात है कि शिक्षकों की
ठीक है, ठीक है, आजा चलिए विजय विजय जी के पास चलते हैं, आते हैं हम रविंद्र जी आपके पास फिर आएंगे। विजय जी
अभी क्या कहते हैं कि ये
अयोग्यता पर आप जो ऐसे आरोप योग्यता पर आप आरोप लगा रहे हैं, शिक्षक को कह रहे हैं अयोग्य कह रहे हैं।
एक मिनट, एक मिनट, पटेल साहब, पटेल साहब, ठीक है, पटेल साहब, विजय यादव जी, विजय यादव जी एक बात बताइए, अगर आपको लगता है कि शिक्षकों की नियुक्ति में गड़बड़ी हुई है, अगर लगता है कि शिक्षक सही नहीं है, तो फिर विपक्ष एक सुर में आज शिक्षकों के साथ खड़ा है, तो जाहिर तौर पर सत्ता पक्ष यह सवाल उठाएगा कि ना पहले तनख्वाह अच्छी मिलती थी, ना आप योग्यता पर विश्वास कर रहे हैं, फिर आप क्यों कह रहे हैं कि नहीं सैलरी उनकी बढ़नी चाहिए और बढ़नी चाहिए, क्यों आप उनके साथ खड़े हैं?
जो अयोग्य हैं सारे पढ़े
कत्यायन जी, कत्यायन जी मैं अभी बतलाता हूँ।
हम्म
सबसे पहले तो मैं आपको कहना चाहता हूँ कि राज्य का बहुत दुर्भाग्य की बात है कि एक तरफ माननीय मुख्यमंत्री जी बीस शिक्षकों को सम्मानित कर रहे हैं और दूसरे तरफ बहत्तर हजार स्कूल के नियोजित शिक्षक लाखों पटना को घेराव कर रहे हैं, जो माननीय मुख्यमंत्री आने से लोगों को रोकने का काम कर रहे हैं, तुगलक फरमान कर रहे हैं।
हम्म हम्म हम्म
अरे नियोजित शिक्षक का तो बहुत ज्यादा कोई बहुत बड़ा डिमांड है नहीं, तो गरीब है, दाता है, वो कुछ मांग रहा है माननीय मुख्यमंत्री, एक ही चीज ना मांग रहा है कि समान काम, काम के लिए समान वेतन मुझे मिलना चाहिए।
हम्म हम्म
तो माननीय मुख्यमंत्री जी को बिल्कुल देना चाहिए, इसलिए कि वो गरीब शिक्षक गुरु गुरु
हम्म।
नीचे से आता है, बच्चों को सीखता, गरीब के बच्चों को पढ़ाता लिखाता है।
ये पहले की भी सरकारों ने नहीं दिया है ना विजय यादव जी, तो क्या भरोसा है कि आप आज चुनाव के
इनके महागठबंधन की
आप पहले सुन
पहले आप उनको
सरकार में क्या क्या
ले, सुन ले,
भड़का रहे हैं, क्या गारंटी है कि आप
हुआ था पूछिए तो,
देखिए
देंगे?
क्यों नहीं
कत्यायन जी,
2003 में
बहाली किए थे, क्यों नहीं वेतन
जिस वक्त
आप देंगे क्या?
मिलता था, काहे नहीं दिए थे?
जिस वक्त हमारे हमारे जीतन राम
पंद्रह सौ रुपया, पंद्रह सौ
बहाली कर लेते ना उस
मुख्यमंत्री थे,
रुपया।
समय।
जिस वक्त हमारे जीतन राम
सड़क पर थे प्रशिक्षित
नहीं, ये ये
सुन लीजिए, सुन लीजिए, बोलने दीजिए, बोलने दीजिए, पहले बोलने दीजिए।
शिक्षक, सड़क पर बरसों बरसों 30-35 वर्षों तक शिक्षकों की बहाली नहीं हुई थी उन लोगों को जो प्रशिक्षित थे,
देखिए, जिस वक्त हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष जीतन राम मांझी मुख्यमंत्री थे बिहार का, उस वक्त अपने
हम्म
और आज जो है से घड़ियाली आंसू बहा रहे हैं, इसलिए कि कुछ करना नहीं है।
एजेंडे में सबसे पहले शिक्षकों के लिए लागू किया था, कैबिनेट
क्या किया?
हरियाली
एक बात
से पास किया था
आँसू बहा रहे हैं,
बताइए, नहीं नहीं, एक मिनट एक मिनट पटेल साहब, क्या
अरे आँख
भरमा रहे हैं लोगों को,
कि समान कार्य के लिए समान वेतन मैं देने का काम करूंगा।
जीतन राम मांझी ने, जीतन राम मांझी ने क्यों नहीं उसी वक्त ऐलान कर दिया कि समान काम समान वेतन
पटेल साहब आँसू तो बिहार की
भरमाइए नहीं।
शिक्षकों के लिए लागू?
नहीं नहीं,
जनता की कह रही है।
वो शिक्षक की
कैबिनेट में पास किया,
2003 में
बहाली इसी सरकार
तो कर देते
लेकिन ये
ने किया है
ना।
माननीय नीतीश कुमार सब विपक्षी
और जितना वेतन मिल रहा है वही वेतन दिया है
विजय यादव जी,
हटाने का काम किया माननीय
और आगे भी
एक मिनट, पटेल साहब पटेल
मुख्यमंत्री जी
देंगे।
साहब
को।
आप लोग की सरकार आ जाएगी तो वही
आज भी मेरा
सुन लीजिए,
शिक्षक सड़क पे आ जाएँगे, ये पता है उन लोगों को।
एजेंडा चौंतीस एजेंडा में है, समझे?
पटेल साहब पटेल साहब प्लीज
ये
आज भी मैं, ये लोग चुप नहीं होंगे।
एक मिनट। विजय जी, विजय जी, जीतन राम मांझी मुख्यमंत्री थे तो क्यों नहीं यह फैसला लागू कर दिया उसी वक्त? कर देना था।
ये फै, ये फैसला चौंतीस एजेंडा में एक फैसला सिंगल ये था कि शिक्षकों को समान कार्य के समान वेतन कैबिनेट ने पास किया था।
हम्म
उसी वक्त इन लोगों ने माननीय मुख्यमंत्री जी को हटाने का काम किया था कि बिहार का वित्तीय स्थिति ये जीतन राम मांझी गड़बड़ा देवेंगे।
हम्म हम्म।
अरे भाई, जो नहीं किए उनके साथ क्यों खड़े हो गए?
लेकिन जिस दिन महागठबंधन की सरकार बनेगी, जिस दिन महागठबंधन की सरकार बनेगी, उस दिन
लालू राबड़ी की सरकार ने कभी शिक्षकों की बहाली नहीं किया और शिक्षा मित्र के नाम पर 1500 देता
ये मुझे
सबसे पहला
था, उनकी गलबहिया
ये ये
कार्य होगा
आप
नहीं नहीं
कि
क्यों डाले हुए हैं?
नहीं
शिक्षकों को, गुरुओं
जो शिक्षकों
नहीं ये
अच्छा, ये
पर
को समान
बताइए कि
सड़क पर रखा,
ये आप क्या कहना चाहते
जरा वित्तीय स्थिति बिगड़ जाएगी, क्या
बहाली
हैं?
यह मुमकिन है क्या?
नहीं किया 3 वर्षों तक, सर्व शिक्षा पैसा क्यों
क्या यह मुमकिन है कि आप कर देंगे?
मैं
क्या क्या
क्या
माननीय
लालू
नहीं लिया, उसका
महागठबंधन की
लालू
मुख्यमंत्री जी
सरकार
उपयोग नहीं किया,
कहना चाहूंगा
बनेगी तो कर देंगे क्या?
आप क्यों उसके साथ गलबहिया बांट बांट
तो आप भी वही करेंगे? ये कौन मुद्दा
कि
करके बैठे हुए हैं?
है? हर
आज जो
क्यों उनके गोद में बैठे हैं?
बार नहीं कि पंद्रह साल पहले नीतीश कुमार के
अरे
हजारों लाखों जो नियोजित शिक्षक पटना में आए हुए, कोई
गोद में बैठे हैं।
हम्म।
चोर और डकैत पॉकेट मार नहीं है, जिसके हजारों पुलिसकर्मी को उनके पीछे लगा रखा है, घेरने के लिए लगा
हा? उन शिक्षकों की चिंता हमने किया है, हमारी सरकार ने किया है और
आपकी सर
रखा है।
आप नहीं कर रहे हैं।
ए
अच्छा ठीक है, अंज,
आप
मुख्यमंत्री जी,
अंजुम जी,
भड़काने की कोशिश कर रहे
यदि काश
अंजुम जी
हैं कि
पूरे
ठीक है,
भड़का करके उन लोगों को
एक काश
पटेल साहब, पटेल साहब एक मिनट, अंजुम आरा जी, देखिए
सड़क पर ला दें
एक काश आप
विपक्ष
और शिक्षा
नहीं नहीं
कह रहा है कि चूंकि उनके, अगर
व्यवस्था को बिहार का चौपट कर दें,
बिहार के
उनकी सरकार बनती है तो
यही करना चाहते हैं ये
बढ़ते
उनकी नीयत में
लोग।
अपराध में यदि उस पुलिसकर्मी को लगाते तो बिहार का अपराध कम
यह है। एक मिनट, हाँ ठीक है विजय जी,
ये लोग
होता,
एक नहीं नहीं एक
चरवाहा विद्यालय खोलने
समझे?
एक
वाले के लोगों के साथ खड़े हैं।
एक मिनट, पटेल साहब,
एक
एक
पटेल साहब, पटेल साहब एक मिनट, एक मिनट, विजय जी,
चरवाहा विद्यालय का कॉन्सेप्ट नहीं जानते हैं, ये गरीबों को देखना नहीं चाहते हैं,
देखिए,
विजय जी, विजय जी, हाँ ठीक है, विजय यादव जी, एक एक करके, एक एक
ये लोग समाजवादी हैं। चरवाहा विद्यालय का
एक
करके विजय जी,
इनको मैं समझा दूं,
एक मिनट, इस पूरे
हाँ
कत्यायन जी चरवाहा विद्यालय के बारे में मैं इनको समझा दूं, मेरे भाई इतना नहीं जानते हैं।
ठीक है, एक मिनट, एक मिनट विजय जी, हमको चरवाहा विद्यालय पे बात नहीं करनी, एक मिनट, एक मिनट पटेल साहब प्लीज, पटेल साहब, पटेल साहब एक मिनट,
अरे भाई, आप लोग वही खोल रहे थे चरवाहा विद्यालय उस समय, उन्हीं लोगों के साथ खड़े हैं।
चरवाहा विद्यालय के बारे में ये नहीं समझते
हाँ?
विजय जी और पटेल साहब प्लीज,
हैं, ये समाजवादी है, गरीबों को नहीं देखना
हाँ।
एक एक करके, एक
चाहते हैं।
हम लोग खोले गरीबों के लिए, 35 लाख बच्चे रोड पर थे, उन सबको स्कूल पहुंचाने का काम किए,
एक करके, एक एक करके, अंजुम आरा जी, अंजुम आरा जी जरा एक बात बताइएगा, एक मिनट पटेल साहब,
यदि आप सोचते तो शिक्षकों को समान कार्य के लिए समान
19,000 प्राथमिक स्कूल खोले,
इतने लोगों को
वेतन देने का काम करते, उसको लाठी से पिटवाने का काम नहीं करते, सुप्रीम कोर्ट से उस केस को रिजेक्ट करवाने का काम नहीं करते।
14,000 प्राथमिक विद्यालय को मध्य विद्यालय में उत्क्रमित किए, सभी पंचायत में उच्च विद्यालय खोले, 3200 उच्च विद्यालय थे उसको प्लस टू में उत्क्रमित किए।
आप लोग
और
हमने
समाजवादी हैं।
और
जिस
किया है, हमारी
स्कूल और
दिन मेरी सरकार बनेगी
सरकार ने किया है, आप लोगों ने नहीं
ये सब, सब
मैं शिक्षकों को
किया है।
खोल दिया और स्कूल के अंदर में पढ़ाई खत्म कर दिए,
समान कार्य के समान वेतन देने का काम करूंगा।
हो गया पटेल साहब, पटेल साहब,
वही शिक्षक
बहाली कर दिए
पटेल साहब, विजय यादव जी प्लीज,
पढ़ाई कर रहे हैं, उन्हीं शिक्षक को आयोग कर
या पढ़ाई का
ये
रहे हैं और उसको
वातावरण
विजय जी,
लोग का बहुत
भड़का रहे हैं।
खत्म कर दिए।
नाम है, बहुत
वही शिक्षक
विजय जी देखिए मुझे आवाज बंद
नाम है।
को कह रहे हैं कि पढ़ाई चौपट किए और उन्हीं को भड़का रहे हैं।
करनी पड़ेगी, विजय जी, विजय जी, पटेल साहब, पटेल साहब प्लीज, पटेल साहब प्लीज, अंजुम जी को बोलने दीजिए क्योंकि आप लोग चीखेंगे तो वो नहीं बोल पाएंगी। अंजुम जी एक बात बताइए, यहां विपक्ष अब भी कह रहा है और दावा कर रहा है चूंकि इनकी सरकार बन जाएगी तो ये सबसे पहले एजेंडे में ये है, ये इनका कहना है कि जीतन राम मांझी भी करने वाले थे लेकिन तब तक आप लोगों ने उनको हटा दिया मुख्यमंत्री पद से।
आज कैबिनेट के चौंतीस फैसले में आज भी
एक मिनट विजय जी, विजय जी प्लीज,
एजेंडे में नहीं है, रोड
है, आज
विजय जी, विजय जी,
पर ला देंगे, सड़क पर ला देंगे
भी आज भी उसका लड़ाई पर लोग लड़ रहा हूं हम लोग।
विजय जी प्लीज, एक मिनट विजय जी।
अभिषेक अभिषेक जी, बिहार बिहार की जनता ने ऐसा नहीं है, पंद्रह वर्षों का एक बहुत स्ट्रांग इनको मौका दिया करने के लिए, लेकिन इन्होंने क्या किया?
हाँ। हम्म
2003 में हमें शिक्षा मित्र को इन्होंने रिक्रूट किया, चरवाहा विद्यालय इनका रहा, टीचर ट्रेनिंग जिस जिसको कह रहे हैं विजय जी बार बार बहुत फोकस कर रहे हैं, train teacher train teacher train teacher training जो व्यवस्था थी उसको इन्होंने चौपट कर दिया, खत्म कर दिया था। तो सारा सिस्टम जो था एक एजुकेशनल सिस्टम या एजुकेशन या टीचर्स के सारा का सारा कोलैप्स हो चुका था।
हम्म हम्म
2005 में जब हमारे विजय जी
आज कौन सा बढ़िया है?
विजय जी, विजय जी प्लीज एक एक करके।
बोलने तो देना, बोलने तो दें।
हाँ।
2005 में जब हमें मौका बिहार की जनता ने दिया तो एक कोलैप्स सिस्टम, मतलब चारों तरफ एक कोलैप्स सिस्टम था, उसको लेकर के हमारे नेता आदरणीय नीतीश कुमार जी के नेतृत्व में जो सरकार बनी वो काम करना शुरू किया।
हम्म
और वो वो हम लोगों ने अभी डिस्कस किया कि किस तरह से वेतनमान और सातवां वेतन का जो रिकमेंडेशन था एवरीथिंग वो लागू हुआ। अभी जो है समान काम समान वेतन, that is इनका कहना था हमारे सारे गुरुजनों का, that is the fundamental right, और इसको लेकर के उन्होंने ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट में चुनौती भी दिया, लेकिन क्या हुआ वो हम सब जानते हैं।
हम्म
लेकिन फिर भी फिर भी हमारे सरकार इस चीज को आश्वस्त कर रही है कि हम इस चीज को देखेंगे और इस चीज का समाधान करेंगे।
क्या सरकार के सरकार के क्या एजेंडे में कुछ है? सरकार ने कुछ सोच रखा है? क्योंकि देखिए अगले साल चुनाव होना है, लेकिन मैं ये कहूं कि क्या समान काम समान वेतन सरकार के फोकस में है?
बिल्कुल सोच देखिए अभिषेक जी, अगर अगर गवर्नमेंट कमिटमेंट कर रही है, गवर्नमेंट कमिटमेंट कर रही है तो वो एजेंडे के आधार पे ही कर रही है ना।
हाँ
और रहा विपक्ष की बात, रही बात विपक्ष की
जब सुप्रीम कोर्ट से इन लोग
एक
बात, रही बात रही रही बात विपक्ष की बात,
को टहला कर लिया है तो ये इनके फैसले एजेंडा में रहेगा।
जी जी।
बिहार के गौरव को अगर किसी ने स्थापित करने का काम किया है तो वो वो नीतीश कुमार की जो सरकार है उसने किया है। पांच पांच विश्वविद्यालय, क्या विश्वविद्यालय की स्थिति हो गई थी ये हम सभी से छुपा।
हम्म
हम लोग भी छात्र थे उस वक्त, हम लोग कॉलेज नहीं जा, जा पाते थे पढ़ने के लिए। आज पांच पांच सेंट्रल यूनिवर्सिटी है, नालंदा विश्वविद्यालय, आर्यभट्ट विश्वविद्यालय, चाणक्य लॉ यूनिवर्सिटी, चंद्रगुप्त और फिर उर्दू फारस, ये सारी चीजें।
ठीक है, ठीक है, नहीं ठीक है, वो बहुत सारे इंस्टीट्यूट्स हैं, लेकिन फिर भी ये एक, एक ज्वलंत मुद्दा इस वक्त है
तो इतना बड़ा बदलाव,
ये ये
जिसको लेकर देखिए विपक्ष
इतना बड़ा
ज्वलंत
ने क्या स्टैंड
बदलाव,
मुद्दा है शिक्षकों का
लिया, लेकिन सियासत इस पर हो रही है।
इतना बड़ा बदलाव, इतना बड़ा बदलाव इस बिहार में, पॉजिटिव सकारात्मक बदलाव शिक्षा के क्षेत्र में
ये ज्वलंत मुद्दा है।
जो शिक्षा के
इतना आया है।
ठीक है रविंद्र जी,
ये ये
गुरुओं का समान काम
एक मिनट हो गया।
गरीब
अंजुम
आपका गवर्नमेंट
गुरबा का बच्चा
जी, अंजुम जी एक मिनट,
करना चाहिए।
काम करे पहले,
सड़क पर था पैंतीस लाख,
हर चीज में, हर चीज में राजनीति,
रविंद्र राय जी, रविंद्र जी
उसको स्कूल नहीं जाने देते थे
गंदी राजनीति अच्छी नहीं होती
एक मिनट,
जी
है।
एक मिनट, अंजुम जी, अंजुम जी, अंजुम जी, विजय जी,
मैं ये कहना चाहता बिहार ही नहीं
जब जब बिहार की जनता के मामले को
रविंद्र जी,
अंजुम जी, बिहार
सदन में उठाना था
अंजुम जी,
ही नहीं, पूरे
तब नेता प्रतिपक्ष लापता हो
देखिए
पूरे देश के अंदर
जाते हैं।
कात्यायन जी,
में, पूरे
हाँ
एक बार
देश के अंदर में
एक मिनट विजय जी, विजय जी एक
मैं मान के
right to education, right to education 2010 से लागू है।
minute रुक जाइए। हाँ हाँ
जब राइट टू एजुकेशन बना था तो राइट टू एजुकेशन को लागू करने के लिए कितने शिक्षकों की जरूरत है, कितने फंड की जरूरत है, इसकी बाजाबता कई राउंड मीटिंग हुई जिसमें कई लोगों को बुलाया भी गया था।
हम्म मैं बार बार सवाल एक पूछ रहा हूं रविंद्र राय जी, इसका जवाब मुझे नहीं मिल रहा है कि मुख्य विपक्षी दल आरजेडी पर खास तौर पर जो मनोज झा भी कह रहे थे कि बिहार सरकार समय समय पर शिक्षकों को अपमानित करती रहती है, ये आरजेडी है जिसने इस नियुक्ति प्रक्रिया पर सवाल उठाए थे सबसे ज्यादा कि शिक्षा मित्र के या नियोजित शिक्षकों की नियुक्ति प्रक्रिया ही गलत है। फिर आज उन्हीं टीचर्स के साथ आरजेडी या विपक्ष स्टैंड कैसे ले सकता है?
नियुक्ति क्या आरजेडी ने, जहां तक मुझे मालूम है कि आरजेडी ने तमाम चीज़ों को रिजेक्ट नहीं किया था।
कट
जी।
जो गड़बड़ियां हुई थी बहाली के अंदर में, उन गड़बड़ियों को दूर करने का विरोध किया गया था।
हम्म हम्म।
जैसे कई लोग गलत सर्टिफिकेट दे करके आ गए थे।
चलिए ठीक है, लेकिन मुख्यमंत्री ने उसी पर आप लोगों को सवाल उठाए हैं। फिलहाल चलिए, हमारे पास चूंकि अब वक्त नहीं
गड़बड़ी
दूसरी दूसरी
बचा है
का विरोध नहीं किया
नहीं,
इसलिए हम चर्चा और
था,
दूसरी बात नहीं
नहीं कर पाएंगे।
उसने कहा कि जितने शिक्षकों
नहीं, एजुकेशन
कात्यायन जी, कात्यायन जी,
की बहाली वैसा ही आयोग है,
चलिए फिलहाल माफी चाहेंगे।
एजुकेशन।
बहुत बहुत शुक्रिया आप सबका, बहुत बहुत शुक्रिया।
ये पढ़ाने लायक नहीं है।
शिक्षकों का ये एक बहुत बड़ा आंदोलन है जिसको सरकार को शांत करना है और उनकी समस्याओं का समाधान करना है। फिलहाल बात बेबाक में इतना ही। नमस्कार।